कि Sushant Singh Rajput छोटे मोटे कलाकार नहीं थे। 20 करोड़ से 30 करोड़ लेने वाला एक कलाकार चला जाता है और इनके मुंह से एक शब्द नहीं निकलता है, एक शब्द नहीं निकलता है, फॉर्मेलिटीज निकलता है, कैसे चला गया, मैं दुखी हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं, लेकिन, लेकिन प्रोटेस्ट नहीं कर पाते हैं, प्रोटेस्ट नहीं कर पाते हैं, मांग नहीं कर पाते हैं। तो कहीं ना कहीं सवाल होता है ना कि इसके पीछे साजिश है कि नेपोटिज्म साम्राज्य से जो निकल रहे हैं कलाकार, उनको प्रमोट करना है। कहीं ना कहीं Bihar, पटना, पंजाब, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल से जो संघर्ष करके आ रहे हैं कलाकार, वो कैसे नेपोटिज्म साम्राज्य के जो युवराज बैठे हैं उनका जॉब खा रहा है। अब क्या हुआ था, Sushant Singh Rajput क्या थे, Bihar से आए हुए थे, पवित्र रिश्ता से अपना उन्होंने करियर स्टार्ट किया और 20 करोड़ रुपया लेने लगे। लोगों को लगा ओहो ये तो हमारा Bollywood है, ये हमने इसको बनाया है, जनता पे तो हम थोपते थे, ये कैसे लड़का ऐसा कुछ कर दिया।
Sushant Singh Rajput को हमारे बीच से गए हुए लगभग छः महीने हो चुके हैं। यहाँ पर भी आप पीछे प्रोटेस्ट हो रहा है जिसमें आप भी शामिल हो, तो क्या एक संदेश देना चाहोगे सर, क्योंकि आज छः महीने हो गए और जनता और हमारे साथ तमाम लोग ऐसे हैं जो आज भी जस्टिस के लिए मांग कर रहे हैं।
प्रोटेस्ट का जो मतलब है और जो कैंडल, अ, कैंडल प्रोटेस्ट हम जो कर रहे हैं, इसका मकसद है कि यूनाइटेड, जो यूनाइटेड बनाने का मकसद है वो दिख रहा है यहाँ पे कि आप आइए और जिस मकसद को लेकर हम चल रहे थे, जिस मकसद को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं, वो कहीं टूट न जाए। और ये साबित हो गया कि जब हम मैंने ट्विटर हैंडल आज मैंने सुबह से लेकर अभी तक देखा जाए तो लगातार ट्रेंड कर रहा है Sushant Singh Rajput, oath for the Sushant Singh Rajput, तो ये लगातार ट्रेंड कर रहा है। इसका मकसद कि हम ग्लोबल तरीके से लगातार हम उन मुद्दों को रख रहे हैं जिन मुद्दों को लेकर चले हैं। और जिससे से श्वेता दीदी ने कहा था कि हम आज प्रे करें जहां भी हों, पटना, Bihar, पंजाब, जहां पे भी आप हैं, मौजूद हैं, कहीं ना कहीं Sushant Singh Rajput के लिए यूनाइटेड दिखिए। क्योंकि बहुत सारे जो चाय बिस्कुट वाले पत्रकार हैं, चटुए पत्रकार, जो तिवारी भैया हमेशा बोलते हैं, चटुए पत्रकार, चटुए पत्रकार जो डिलीवर करना चाहते थे कि हाँ Sushant Singh Rajput सुबह उठे और बाकायदा योगा वोगा किया, उसके बाद बोले कि चलो भैया सुसाइड करते हैं, और इधर दिशा बहन ने बोला कि नहा ली है, मैं कपड़ा नहीं पहनूंगी, अब मैं जंप मारूंगी। तो ये दो चीज़ें जो हुआ Mumbai में वो कहीं ना कहीं बिल्कुल, बिल्कुल गलत हुआ। लेकिन जो वहाँ पे पुलिस थोपना चाहती है वो हम कभी गले उतारने नहीं देंगे। तो ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं इसमें हर समुदाय के लोग हैं और वो लगातार यही बोल रहे हैं कि हम यूनाइटेड हैं, आप जो चाहते हैं, जो चीज़ इम्पोज करना चाहते हैं वो इम्पोज नहीं होने देंगे।
और ये रिक्वेस्ट है सीबीआई से, तिवारी भैया विनती करके बोल रहे हैं कि हाँ, हमें मालूम है कि बहुत लेट से आपको इन्वेस्टिगेशन मिला, लेकिन उसमें जो NCP जो अपने इन्वेस्टिगेशन में धार दे रही है, समीर वानखेड़े साहब इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, वही इन्वेस्टिगेशन सीबीआई भी, देखिए सीबीआई, मैं मैं तुच्छ प्राणी हूँ, मैं सीबीआई पे सवाल नहीं खड़ा कर रहा हूँ, लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि वैसा फास्ट दिखाना होगा। क्या पता इस केस से जो यंग जनरेशन है 18 साल से 18 साल से लेकर जो 60 साल 70 साल, और इस केस में तो ये है कि 15 साल 14 साल 13 साल, मैंने एक एक छोटी सी बहन को देखा, बहुत छोटी सी क्यूट सी लड़की थी, वो भी आई हुई थी, तो वो भी चाहती है कि Sushant Singh Rajput को न्याय मिले। तो कहीं ना कहीं अगर ये केस को न्याय मिलता है तो कहीं ना कहीं उन तमाम लोगों को जो लॉयल्टी बनी हुई है सीबीआई पे, वो कहीं ना कहीं जगेगी। तो इस चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहूँगा सीबीआई को कि प्लीज़, आप एक्सपर्ट हैं, आप एक परसेंट सबूत को हंड्रेड परसेंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। You have a good talent IPS officer in CBI, तो आप ये कुछ कर सकते हैं। तो ये रिक्वेस्ट है सीबीआई से कि हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें कोई पॉलिटिकल party नहीं है Sushant Singh Rajput का परिवार की, उसके बाद हम लोग विधायक एमपी बन जाएँगे। नहीं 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 नहीं, हम अपने अपने घर चले जाएँगे, अपने अपनी रोजी रोटी के लिए जो हमारा है वो कर, करेंगे। लेकिन जो गलत हुआ है उसको न्याय मिलना चाहिए। जिसके साथ गलत हुआ है, जिसका जवान बेटा चला गया, जिन चारों बहनों पे एक भाई था वो चला गया, तो उसके लिए न्याय के लिए बात कर रहे हैं। हमें किसी से कोई प्रॉब्लम नहीं है।
सर, अभी आपने कुछ देर पहले ये कहा कि जितने भी चटुए पत्रकार या फिर जैसे भी मीडिया हाउसेस थे उन्होंने इस मुद्दे को भटकाने की कोशिश की, पर यहाँ पे तमाम ऐसे लोग भी थे जिन्होंने इस मुद्दे को और जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं इन्हें भी दबाने की कोशिश की, और इसमें से ही शामिल हैं कुछ लोग महाराष्ट्र सरकार में से।
देखिए, मैंने क्या बोला था कि कितना भी कोशिश कर ले, सच के सामने हमेशा असत्य इतनी छोटी नजर आती है। पत्रकार महोदया, जितना कुछ कर ले, आपको नहीं लग रहा है जिस तरह से रिपब्लिक मीडिया के साथ वहां कुछ हो रहा है, उसे लग नहीं रहा है कि उसे सत्य को दबाने के लिए लगातार रिसर्च चल रहे हैं। रिसर्च, देश के प्रधानमंत्री Modi की जो टीम है वो कोरोना के वैक्सीन के लिए रिसर्च कर रही है, और यहां पे रिसर्च किया जा रहा है Mumbai में कि एक राष्ट्रवादी पत्रकार को कैसे स्पॉइल्ड किया जाए, उसके चैनल को कैसे फूंक दिया जाए, उसको रोका कैसे जाए, इसके लिए रिसर्च चल रहा है। और यही सब कुछ कारण के जनता को पता चल गया है कि सच क्या है। अब वही मैं बोल रहा हूं कि चलिए, हो सकता है वहां सरकारी तंत्र ने क्या डिलीवर किया, डिलीवर तो कर ही दिया है ना कि Sushant Singh Rajput ने जूस पिया और बोला कि मुझे सुसाइड करना है, वो तो डिलीवर कर दिया है। लेकिन हमें गले नहीं उतर रहा है ना, 180 दिन हो गए हैं आज, 6 महीने हो गए, और इतने सबूत पड़े हुए हैं जो लगातार चीख चीख के चिल्ला के बोल रहा है कि मैं सबूत हूं, मुझे आपसे पूछिए, ले जाइए मुझे। लेकिन क्या किया जाए, जमींदोज कर दिया गया उन सबूतों को।
और सीबीआई के हाथ नहीं लग रही। तो मैं बार बार आपकी चैनल के माध्यम से यही कह रहा हूँ कि सीबीआई में इतनी टैलेंट है जो एक परसेंट सबूत को हंड्रेड परसेंट में कन्वर्ट कर दे सकती है। धागे का एक पॉइंट मिल जाए तो पूरा जो धागा जहां लपेटा हुआ है वो पूरा सामने आ जाएगा। वो सीबीआई में टैलेंट है। तो ये आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूं, आप नकारात्मक व्यक्ति होंगे, आप बोल सकते हैं कि हाँ मैं तो पॉजिटिविटी लेके चलता हूं। तो मैंने हमेशा यही बोला है कि जब तक जितने उनके पास टाइम मिला है उसमें कहीं ना कहीं कोशिश करें, कोशिश करें कि Sushant Singh Rajput को न्याय दें और जिस केस में जो चीज़ें छूटी हुई है कोशिश करें, रिसर्च करें। उनके पास बहुत सारे फॉरेंसिक एक्सपर्ट लोग हैं, फॉरेंसिक टीम है, उस पर कोशिश करें। क्योंकि देखिए, चलिए ठीक है, मान लीजिए कि आपके पास सबूत नहीं मिले, लेकिन उन तमाम गलतियों पे आप सवाल खड़ा कर सकते हैं कि क्या पता जानबूझ के गलतियां की गई, जो कूपर हॉस्पिटल से हुआ, जो इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ जिस दिन से डेथ की जो मिस्ट्री हुई थी उस दिन से जो स्टार्ट हुआ तमाम चीज़ें, वहां से बहुत सारी सवाल पैदा हो रहे हैं। आपको याद होगा पत्रकार महोदया शिखर सुमन ने पटना में बैठ के कितने सारे सवाल पूछे और उनका जवाब किसी के पास नहीं था।
तरीके से अभी आपने यहीं पर देखा आंदोलनों को इस तरीके से रोकने की कोशिश की जा रही है, जिस तरीके से लोग लड़ाई लड़ रहे हैं उनके मनोबल को तोड़ने की कोशिश की जा रही है।
मैंने ऑनरेबल दिल्ली पुलिस से कहा था, वहाँ पे वो देखे तस्वीरें दिखाई है उधर, वहाँ पे मैंने दिल्ली पुलिस से कहा था कि पाँच मिनट अपनी बातों शब्दों का समापन करने दीजिए। लेकिन दिल्ली पुलिस बोल रहे हैं नहीं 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 आप चलिए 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 चलिए, कोई बात नहीं है, दिल्ली पुलिस का सम्मान है। तो बात टॉपिक पे आते हैं, जिस मकसद के लिए हम यहाँ पे इकट्ठा हुए थे वो कहीं ना कहीं मकसद पूरा हुआ कि हमने कहा था और हमने बार बार बोल रहे हैं कि हम यूनाइटेड हैं, हम यूनाइटेड हैं, थे, रहेंगे। और जिस मकसद के लिए हम चले हैं, जिस मकसद को पूरा करना है, हम वो कहीं ना कहीं पूरा करेंगे। और ये, ये, ये जो आज हुआ है, ट्विटर पे ट्रेंड किया या कैंडल प्रोटेस्ट किया, ये तमाम चीज़ें हम मैसेज देना चाहते हैं केंद्र सरकार को, हम तमाम मैसेज डिलीवर करना चाहते हैं सीबीआई को कि हम तम-, Sushant Singh Rajput के न्याय के लिए अभी भी इंतजार कर रहे हैं। और ये आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है सीबीआई जी से, जी लगा रहा हूँ सीबीआई जी से, कि कृपया करके इस केस में थोड़ा और जल्दीबाजी कीजिए। हमें हमेशा, मुझे इति-, इतिहास पता है सीबीआई का कि कहीं ना कहीं हर जो केस है, केस हो वो बहुत लेट से मिलता है, वो तमाम चीज़ें लेट से आती हैं। लेकिन इस मामले को लेकर प्लीज़ कृपया करके कहीं ना कहीं जल्द से जल्द न्याय दिया जाए। ये सीबीआई से विनती है तिवारी भैया को, क्योंकि उनकी बहनें और साथ साथ करोड़ों fans Sri Lanka, India, America, Netherland, Australia, तमाम जगहों पे इंतजार कर रहे हैं कि आखिर इतना टैलेंटेड, इतना होनहार, इतना चॉकलेटी, इतना संघर्ष की कहानी लिखने वाला व्यक्ति कैसे जा सकता है। ये तमाम चीज़ें लोग जानना चाहते हैं कि अचानक ऐसा क्या हुआ Sushant Singh Rajput के साथ कि जो, जो अचानक ऐसा कुछ हुआ।
तो कहीं ना कहीं ये तमाम चीज़ें हम इंतजार कर रहे हैं कि प्लीज़ कृपया करके न्याय दीजिए। और मैं आपके चैनल के माध्यम से इतना ही शब्द कहूँगा देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi से, हमें कुछ नहीं चाहिए, सुशांत भाई को न्याय दे दीजिए। कहीं कोई एक सबूत होगा जो सुशांत भाई को न्याय दे सकता है। और मैं यही बोल रहा हूं बार बार, एक परसेंट वो सबूत है जो हंड्रेड परसेंट को कन्वर्ट कर सकता है पत्रकार महोदया।
सर, यहाँ पर यह भी सवाल है कि जिस तरीके से Sushant Singh Rajput को हमारे बीच से गए हुए लगभग छः महीने हो चुके हैं और इसी के बीच में तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो जनता के बीच निकल कर आई हैं। यहीं पर ऐसे लोगों के चेहरे साफ हुए हैं जो अभी तक दोगला चेहरा लेकर घूमते थे। Bollywood की बात करें तो आज जनता उन सभी का बहिष्कार कर रही है जिन्होंने Sushant Singh Rajput के लिए जस्टिस की आवाज़ नहीं उठाई या फिर उन्हें दबाने की कोशिश की।
यही यही तो हम बोल रहे हैं कि Sushant Singh Rajput छोटे मोटे कलाकार नहीं थे। बीस करोड़ से तीस करोड़ लेने वाला एक कलाकार चला जाता है और इनके मुंह से एक शब्द नहीं निकलता है, एक शब्द नहीं निकलता है, फॉर्मेलिटीज निकलता है, कैसे चला गया, मैं दुखी हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं, लेकिन लेकिन प्रोटेस्ट नहीं कर पाते हैं, प्रोटेस्ट नहीं कर पाते हैं, मांग नहीं कर पाते हैं। तो कहीं ना कहीं सवाल होता है ना कि इसके पीछे साजिश है कि नेपोटिज्म साम्राज्य से जो निकल रहे हैं कलाकार, उनको प्रमोट करना है। कहीं ना कहीं Bihar, पटना, पंजाब, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल से जो संघर्ष करके आ रहे हैं कलाकार, वो कैसे नेपोटिज्म साम्राज्य के जो युवराज बैठे हैं उनका जॉब खा रहा है। अब क्या हुआ था, Sushant Singh Rajput क्या थे, Bihar से आए हुए थे, पवित्र रिश्ता से अपना उन्होंने करियर स्टार्ट किया और बीस करोड़ रुपया लेने लगे। लोगों को लगा ओहो ये तो हमारा Bollywood है, ये हमने इसको बनाया है, जनता पे तो हम थोपते थे, ये कैसे लड़का ऐसा कुछ कर दिया। उसके बाद षड्यंत्र रचा गया। और षड्यंत्र जब रचा जाता है तो सिर्फ ऐसे नहीं होता कि एक स्टेट किया जाता है, प्यादे रखे जाते हैं पत्रकार महोदय, प्यादे, ये काम ये करेगा, वो काम ये करेगा, वो काम ये करेगा, ये काम वो करेगा। तो ये तमाम चीजें देखी जाती है। और वही तो मैं बोल रहा हूं कि Sushant Singh Rajput पे कोई ना कोई एक सर प्यादा है पत्रकार महोदया, जो इस केस को शीशा की तरह साफ कर सकता है। ये कहीं ना कहीं एक प्यादा है जो Sushant Singh Rajput को न्याय दिलवा सकता है। ये तिवारी भैया पर, तिवारी भैया का पूरा भरोसा है और साथ में भगवान शिव पे भी भरोसा है कि न्याय मिलेगा।
धन्यवाद।